सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आप Amazon Pay यूज करते हैं और दोस्तों अगर आपने अपने Amazon pay ka upi Number नहीं बनाया है तो कैसे अपने Amazon pay ka upi Number बनाएंगे, या दोस्तों अगर आप अपने Amazon pay ka upi Number create करना चाहते हैं या चेंज करना चाहते हैं तो कैसे किया जाता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं। आपको करके बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Amazon pay ka upi Number change कर सकते हैं या नया UPI Number create कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी अपने Amazon pay ka upi Number change करना चाहते हैं या नया यूपीआई क्रिएट करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन में Amazon Pay को इंस्टॉल करना होगा। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में Amazon Pay नहीं होगा तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Amazon Pay का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसे अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेंगे। और इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह से Amazon Pay का होम इंटरफेस ओपन होकर आ जाता है। इसके बाद आपको क्या करना है कि दोस्तों यहाँ से आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेना होगा। इसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों बैंक अकाउंट का ही UPI Number create किया जाता है, बैंक अकाउंट का ही UPI Number सेट होता है। तो यहाँ से अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों अगर आप अपना बैंक अकाउंट सेट करना नहीं जानते हैं तो भी मेरे वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं इस पर वीडियो बना के बता दूंगा कि कैसे अपना बैंक अकाउंट सेट करेंगे या कैसे अपना बैंक अकाउंट ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको नीचे पांच ऑप्शन शो करेगा, इस तरह से होम का, यू का, मोर का, कार्ड का और मेन्यू का। तो यहाँ पे आपको मेन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही आप मेन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन होके आ जाता है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन शो करेगा ऊपर कि Amazon Pay का और अमेजोन मिनी टीवी का। तो यहाँ पे आपका यूपीआई बनाने के लिए Amazon Pay वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे नया UPI Number create करने के लिए Amazon Pay पर क्लिक करेंगे। Amazon Pay पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने जो भी अपना बैंक अकाउंट ऐड किया होगा यहाँ पे Amazon Pay UPI में उसका यूपीआई आईडी शो करता है और आपका Amazon Pay का जो वॉलेट है उस वॉलेट में कितना पैसा है अमाउंट यहाँ पे आपका शो करता है। तो UPI Number सेट करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ से Amazon Pay UPI वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आपको नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आपको स्कैन पे का ऑप्शन है, सेंड मनी का है, यहाँ पे पेंडिंग यूपीआई ट्रांजैक्शन, अगर आप किसी को पैसा ट्रांसफ़र किए हैं और वो पेंडिंग में है तो यहाँ से आप उसे चेक कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपका क्यूआर कोड शो करेगा, उसके नीचे यहाँ से आपको मिल जाता है कि योर UPI Number. तो दोस्तों अगर आप अपना UPI Number सेट करना चाहते हैं या चेंज करना चाहते हैं तो यहीं से चेंज किया जाता है। तो चलिए मैं आपको दोनों प्रोसेस करके दिखा दे रहा हूँ कि अगर आप चेंज करना चाहते हैं कहाँ से आप उसे चेंज करेंगे या नया यूपीआई सेटअप करना चाहते हैं तो कैसे सेटअप किया जाता है। तो यहाँ से आपको क्या करना है कि सेटअप UPI Number वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आपको दो ऑप्शन इस तरह से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप सबसे ऊपर देख रहे हैं कि दे रहा है कि योर UPI Number, इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको नीचे देखने को मिल जाता है कि mobile number as UPI number. तो दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल नंबर को ही अपना UPI Number सेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको सिंपली कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही यहाँ से आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से कंफर्म का, तो आपका जो UPI Number है आपका मोबाइल नंबर ही सेट हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं, अगर आप नया यूपीआई सेट करना चाहते हैं तो कहाँ से किया जाता है, तो इसके लिए दोस्तों यहाँ से आपको क्रिएट वाले ऑप्शन पर अदर UPI Number में यहाँ से आपको क्रिएट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको 8 से 9 डिजिट का UPI Number बनाना होगा, एक UPI Number बनाना होगा जो 8 से 9 डिजिट का होना चाहिए। तो चलिए मैं आपको नया यूपीआई क्रिएट करके दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने नया यूपीआई यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। और क्रिएट करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको क्या करना है कि अगर आप इसी यूपीआई को सेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपका जो यूपीआई है वो सेट हो चुका है। आपका जो यूपीआई है वो ऊपर आपको मैसेज आ जाएगा, you have successfully set up your UPI number, receive money on Amazon. तो दोस्तों अगर आप अपना अमेजोन पे कोई भी पैसा रिसीव करना चाहते हैं तो इस UPI Number से आप अपना पैसा रिसीव कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत आसानी से Amazon pay में अपना UPI Number सेट कर पाएंगे या UPI Number अगर चेंज करना चाहते हैं तो चेंज भी कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मुझे आपको बस यही बताना था कि कैसे आप अपने Amazon pay ka upi Number सेट करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको अपने Amazon pay में UPI Number सेट करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरे वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको उसका सोल्यूशन जरूर बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई कमेंट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।